दिफेंस दिल्स में भी गोटाले आम थे, बीते नव वर्षों में डिफेंस दिल्स पुरी पार दिश्ट के साथ किया गया है, अब तो हम भारत में ही अपनी जरुरत का रक्षा सामान बनाने पर बल दे रहे हैं, शाथियों, ब्रस्टा चार के विरूद लड़ाई को लेकर, ऐसे अनेक कदम, आप भी बता सकते हैं, मैं भी गिना सकता हूँ, लेकिन अतीज के हर अध्याय से, हमें कुछ न कुछ सिखने की जरुवत है, दुरभागे से, ब्रस्टा चार से जुड़े मामले, वर्षों तक खीटते चले जाते हैं, ऐसे मामले भी आये हैं, जिसमें F.I.R. होने के दस साल बाद भी, सजा की धाराओं पर चर्चा चलती रहती हैं, आज भी, जिन मामलों पर एक्शन हो रहे हैं, वो कई कई साल पुराने हैं, जाच बैदेरी, दो तरीके से सबस्चा को जन्म देती हैं, एक तरफ प्रश्टाचारी को सजा देर से मिलती हैं, तो दूसरी तरफ निर्दोष परिशान होता रहता हैं, हमें सुनिशित करना होगा कि कैसे हम इस प्रोसेस को तेज मनाएं, और प्रश्टाचार में दोश्टी को सजा मिलने का रास्ता साप हो पाएं, हमें बेस्ट इंटरनेश्टनल प्राक्टिसिस को स्टड़ी कर रहा होगा, जहां चर्दिकारियों की कैपसेटी विलिंग पर फोकस करना होगा, और साथियों आपके बीश मैं एक बात फिर स्पस्ट करना चाहता हूँ, आज देश में करप्शन के खिलाब कारवाई करने के लिए राजनेती की इच्छा शक्ति में कोई कमी नहीं है, आपको कहीं पर भी हिचक ने कहीं रूखने की जरुवत नहीं है, मैं जानता हूँ, जिनके खिलाब आएक्शन ले रहे हैं, वो बहुत ताकतवर लोग है, बर्सों बर्स तक वो सरकार का सिस्टम का हिस्टा रहे हैं, संभव है, कई जग किसी राज में आज भी विस्टत्ता का हिस्टा हो, बर्सों बर्स तक उन्होंने भी एक एकोसिस्टिम बनाया है, एकोसिस्टिम अक्सर, उनके काले कारणामों को कवर देने के लिए, के लिए एक्टिव हो जाता है एजंसी पर हमला बोल दो यह लोग आपका ध्यान बढ़काते रहेंगे लेकिन आपको अपने काम पर फोकस रखना है कोई भी प्रस्टाचारी बचला नहीं चाहिए हमारी कोशिशों में कोई भी डिल नहीं आनी चाहिए यह देश की इच्छा है यह देश वास्यों की इच्छा है और मैं आपको भरोसर दिलाता हूँ देश आपके साथ है कानून आपके साथ है देश का सम्विधान आपके साथ है साथ को बहतर परणामों के लिए अलग-अलग एजन्टियों के बीच के साइलोस को भी खत्प करना बहुत आवश्यक है जॉइंट और मल्टी डिसिप्लिनरी इन्वेस्टिकेशन आपसी विश्वात के माहुल में ही सबब होगा अब देश की जॉपरो की जॉग्रोफिकल बाउंडिस उससे बाहर भी पैसों का लोगों का गूर्ज एंड सर्विसित का बड़े पैमाने पर मुमेट हो रहा है जैसे जैसे भारत की आर्थिक शक्ति बढ़ रही है तो अर्चने पैदा करने वाले भी बढ़ रहे हैं भारत के सामाजिक तानेबाने पर हमारी एक्तावर भाईचारे पर हमारे आर्थि हीतों पर हमारे संस्थानों पर भी नित्य प्रतिदिन प्रहार बढ़ते चले जा रहे हैं अर्ज में जाहिर तोर पर करप्शन का पैसा लगता है इतलिए हमें क्राइम और करप्शन के मल्टिनेशनल लेचर को भी समझना होगा स्टड़ी करना होगा उटके रूटकोज तक पहुंचना होगा आज हम अक्सर देखते हैं कि आदुनिक टेक्नलोजी के कारण क्राइम ग्लोबल हो रहे है लेकिन यही टेक्नलोजी यही इनोवेशन समाधान भी दे सकते हैं हमें इन्वेश्टिगेशन में फोरेंसिक साइंस के उपयोग का और जादा विस्तार करना होगा साथियों साइबर क्राइम जैसी चुलोतियों से निपटने के लिए हमें इनोवेटिव तरीके खोजने चाहिए हम टेक एनेबल एंट्रेप्रिनर्स और यंग्स्टर्स को अपने साथ जोड सकते हैं आपके संगठन में ही कई टेकनों से भी युवा होंगे जिनका बहतर उपयोग किया जा सकता है साथियों मुझे बताया गया है कि CBI ने 75 ऐसी प्रथाओं को कमपाइल किया है जिनने समाप्त किया जा सकता है हमें एक समयबद तरीके से इस पर काम करना चाहिए बीते वर्षों में CBI ने खुद को इवाल किया है ये प्रक्रिया बिना रुके बिना थोके ऐसे ही चलती रहनी चाहिए मुझे पुरा विश्वास है चिंतन शिवीर एक नए आत्म विश्वास को जन्म देगी ये चिंतन शिवीर नए आयामों तक पहुंचने के रास्ते बनाएगी ये चिंतन शिवीर गंबीर से गंबीर कठीन से कठीन समस्याओं को सुल जाने के तोर तरीके में आधुनिकता ले आएगी और हम ज्यादा प्रभावी होंगे ज्यादा परनामकारी होंगे और सामान्य नागरिक नबूरा करना चाहता है नबूरा उसको पसंद है हम उसके भरोसे आगे बढ़ना चाहते हैं जिसके दिल में सच्चाई जिन्दा है और वो संख्या कोटी-कोटी जनों की है कोटी-कोटी जनों की है इतना बड़ा सामर्थ हमारे साथ खड़ा है तो हमारे विश्वाफ में कहीं कमी किजी गुण्जाईश नहीं है साथियो इस हेरक महोसव के महत्तोकों अवसर पर मैं आपको अनेक अनेक शुपक्वावनाय देता हूँ आप अपने लिए पंदरा साल में क्या करेंगे और अपने माध्यम से 2047 तक क्या एट्यू करेंगे ये दो लक्षताय करकर के आगे बढ़ना चाहिए पंदरा साल इसलिए कि जब आप 75 के होंगे तब आप कितने सामर्थमान समर्पित संकल्प मान होंगे और जब देश 2047 में श्रताबी मनाता होगा तब इस देश की आश्रा आप एक्षाव कहनूप आपकी सुचाई पर पहुंचे होंगे वो दिन देश